Hello my YouTube family, Kanha kali food blog में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आप सभी को हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। इससे हमारे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस रेसिपी को। इसके लिए हमने यहाँ पर आधा किलो करेला लिया हुआ है और इसे हमने अच्छी तरह से धुल के बिल्कुल बारीक पीसेस में कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। और फिर हमने यहाँ पर लिया है चार मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज, आप देख सकते हैं। तो प्याज की मात्रा करेले के साथ थोड़ी सी ज़्यादा रखें, या तो आप जितना करेला ले रहे हो ठीक उतने ही मात्रा में आप प्याज भी ले सकते हैं। करेले में आप जितनी प्याज डालोगे करेला उतना ही अच्छा बनेगा। तो इसके लिए हम यहाँ पर कढ़ाई लेंगे और इसे हम गैस पे रखेंगे। गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। फिर इसमें हम लेंगे तीन से चार बड़े चम्मच तेल। करेले में तेल की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा रखें। तो तेल को बिल्कुल अच्छी तरह से गरम कर लें। तो तेल यहाँ पे हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से गरम हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच मेथी दाना और फिर इसी के साथ में हम ले लेंगे एक चम्मच जीरा। इन दोनों को हम अच्छी तरह से चटक जाने देंगे। थोड़ा सा इन्हें आपस में मिक्स कर दें। तो जीरा और मेथी दाना हमारा यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरह से चटक चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे 10 से 12 लहसुन की कलियाँ। तो हमने इसमें ऐसे छील के बिल्कुल साबुत ही डाल दिया है। आप चाहे तो इसे बारीक कट भी कर सकते हैं। और लहसुन की मात्रा थोड़ी सी करेले में आप ज़्यादा रखें, इससे भी इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है। तो इन्हें मिक्स करते हुए थोड़ा सा पका लें। तो लहसुन यहाँ पे हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे तीन बारीक कटी हुई लाल मिर्च। एक बार आप लाल मिर्च के साथ करेले को बनाकर देखिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है। इससे जो करेले की कड़वाहट होती है ना, वो ख़त्म हो जाती है, ऐसा हमारा मानना है। आपको जैसा पसंद हो आप वैसा बना सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसमें डाल देंगे मिर्च के पक जाने के बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर और फिर इसी के साथ हम ले लेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर। फिर इसमें हम डाल देंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मिर्च का टेस्ट आप अपने हिसाब से रखें। इनको हम थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डाल देंगे करेला जो हमने कट करके रखा है। और करेले को डालने के बाद फिर इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो पर रखें।
तो करेले को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम ढक देंगे और दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पर इसे हम पकने देंगे। दो से तीन मिनट बाद हम यहाँ पर कैप हटाकर इसे फिर से एक बार मिक्स कर देंगे। तो आप यहाँ पर करेले का कलर जो है वो देख पा रहे होंगे, ये देखने में कितना सुंदर लग रहा है। तो सोचो, अगर जब ये देखने में इतना अच्छा लग रहा है तो खाने में इसका टेस्ट कितना अच्छा होगा। लीड लगाकर एक मिनट के लिए और पका लें, जिससे ये मसालों के साथ अच्छी तरह से भुन जाए। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो पर ही रखें। तो अब हम लीड हटा के करेले को एक बार और मिक्स कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि करेला हमारा मसालों के साथ अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक। नमक का टेस्ट आप अपने हिसाब से रखें। नमक डालने के बाद फिर इसे हम मिक्स कर देंगे और फिर से इसे हम लीड लगा के दो से तीन मिनट के लिए और पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं करेला यहाँ पे हमारा पूरी तरह से पक चुका है। तो करेला जब पूरी तरह से पक जाए तभी आप प्याज को डालें, पहले आप प्याज को ना डालें, नहीं तो जो प्याज होती है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट पड़ जाएगी तो karelakisabji जो है वो खाने में उतनी टेस्टी नहीं होती है। तो इसलिए पहले आप करेले को अच्छी तरह से पका लें और फिर उसमें प्याज को डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर दें। प्याज को डालने के बाद आप इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर तीन से चार बार ऐसे बराबर मिक्स करते हुए पका लें। प्याज बहुत जल्दी सॉफ्ट पड़ जाएगी करेले के साथ। करेले और प्याज को यहाँ पर हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम लीड लगाकर इसे दो मिनट के लिए और पका लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम पर ही रखें। लीड हटाकर इसे अच्छी तरह से फिर से मिक्स कर दें। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं प्याज हमारी पूरी तरह से पक चुकी है और अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई पर कर देंगे और इसे एक मिनट के लिए ऐसे बराबर मिक्स करते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे। तो फाइनली karelakisabji हमारे यहाँ पे बनकर पूरी तरह से तैयार है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और फिर चलिए इसे सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं karelakisabji हमारी कितनी खिली खिली हुई सी बनी है। इसमें क्रिस्पीनेस भी है और कड़वाहट भी नहीं है। जो karelakisabji ना भी खाना पसंद करता होगा ना, अगर आप इस ट्रिक से बनाएंगे तो वो भी खाने लगेगा। आशा और उम्मीद करती हूँ हमारी ये रेसिपी आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।